हेलो दोस्तों क्या होगा अगर 29 एप्रिल को एस्टरोइड जमिन से टकराया तो फो योर काइन्ट फॉर्मेशन मैं आप सबको बता दूँ कि हर रोज छोटा छोटा एस्टरोइड गिरते हैं परन्तु छोटा होने के कारण प्रिथिवी में गिरते ही प्रिथिवी के वातवरन से खतम हो जाता है लास्ट एक सो साल से अगर आप दिखते हैं तो सिर्फ एक बड़ा एस्टरोइड गिरा था जिसके कारण बहुत ज़ाद लुसकान हुआ था ये राशिया के चलिया बिन सिटी में गिरा था फिफ्टेन फैर तुथाउजन थर्टिन को करीब नाइन ट्वेंटी के आसपास लगभग 20 मिटर प्रिथिवी के करीब और स्पीड था एस्टरोइड का 19.16 टॉलरेंस 0.15 किलोमेटर पर सेकेंड यानि की 60,000 से लेके 69,000 किल देमेज हुआ था करीब 50,000 लोग हाइल हुए साइंटिस्ट के हिसाब से आज से 66 मिलियन पहले ऐसा एस्टरोइड गिरने के कारण से सारा डाइनसेर्स मारा गया था नासा ने जानकरे दी है कि एक एस्टरोइड 52768 आ रहा है धर्ति की तरफ जो माउंट एवरेस से भी कही गुना बढ़ा होगा और 32,000 किलोमीटर पार आवर के स्पीड में धर्ति की तरफ आ रहा है अगर ये धर्ति से टकड़ाएगा तो बहुत बड़ा नुस्कान होगा अगर ये धर्ति पे गिरेगा तो बहुत सादा सिटी को डिमेज करेगा और अगर ये पानी में गिरेगा तो बराज से बरा सुन अगर आपको वीडियो से थोड़ा भी जानकारी हुआ है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिजिए शेर कीजिए फैमिली और दोस्तों के साथ थेंक्यू फो वाच्चिंग